कभी-कभी रात को सोते वक्त मेरे चेहरे पर बड़ी सी मुस्कान होती है जिस दिन मैं अंदर से खुश और contented feel करती हूँ ये तब होता है जिए मैं बहुत confident होती हूँ और मेरे चेहरे पर एक glow आता है पर ये glow और मुस्कराट आता कहां से है ये तब होता है जब मुझे विश्वास होता है कि मैंने अपना best दिया है क्या आपको कभी ऐसा satisfaction और खुशी experience की है जब को realize होगा आप अंदर से महसूस करोगे कि आपने अपना best दिया है क्या आप ये ऐसास बार बार experience करना चाहते हो तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है आप में है कुछ खास You are special नमस्ते मैं हूँ शची सेट राइटर, entrepreneur, life coach और आपकी अच्छी दोस्त हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं Doing your best, how to give in your best ऐसा काम करें कि लोग ही नहीं, हम खुद से कहें अरे वा, आपके साथ भी ऐसा कई बार होगा जब आपने किस चीज़ में सफल होने के लिए पूरे दिल से मैनत की लेकिन थोड़े से margin से fail हो गए शायद मैं अपनी skilled नहीं हूँ मेरी किस्मत ही खराब है ऐसे doubts मन में आही जाते हैं हम successful क्यों नहीं होए इसके बहुत सारे reasons हो सकते हैं मेरा सबसे बड़ा concern ये पक्का करना है कि मैंने अपना best नहीं दिया इस वज़़से मैं fail नहीं मैं इस खूबसूरत कहानी को share करना चाहते हूँ जो इस moral के साथ खतम होती है कि हम जीवन में जो भी करें हमें अपना self-stress यानी best देना चाहिए एक बुज़र कार्पेंटर रिटायर होने वाले थे उन्होंने अपने contractor से कहा कि वो अपनी पतनी के साथ अधिक आरामदाइक जीवन और अपने गाउ में पुर्वजो के मकान में जाके रहना चाहते है वो अपना काम छोड़ना चाहते है contractor को अपने अच्छे वरकर को जाते देखकर दुख तो हुआ उसने पूछा कि बस एक आखरी बार क्या वो अपना घर एक नया बना सकते है कार्पेंटर मान गया लेकिन उसके काम करने के तरीके से पता चलता था कि उसका दिल अपने काम में नहीं था कार्पेंटर ने पहले तरह मन लगा कर काम नहीं किया और जो घर बनाने का समान इस्तिमाल किया वो भी इतना अच्छा नहीं किया एक अच्छे और सक्सेस्फुल करियर को खतम करने का अच्छा तरीका नहीं था। जब कार्पेंटर ने अपना काम पूरा कर दिया, तो कॉंट्रेक्टर ने आया, उसने घर का मौएना किया, फिर उसने घर की चाबी ली और कार्पेंटर के हाथ में दे दी। उसने कहा, ये तुम्हारा घर है, मेरी तरफ से एक गिफ्ट। कार्पेंटर हैरान हो गया, कितनी शर्म की बात थी, यदि उसने केवल ये पता होता, कि वो अपना ही घर बना रहा है, तो उसने ये सब कुछ अलग तरीके से किया होता, उसने अपना बैस दिया होता, ऐसा ही हम को पूरी लगन के साथ करना चाहिए अपना बैस्ट देना चाहिए तो आपके और मेरे लिए मैंने एक सेल्फ हेल्फ गाइड ये श्यौर करने के लिए बनाई है कि हम जीवन में जो भी करें याद रखें कि हमें अपना बैस्ट देना है फस्ट गिविट ऑल जब आप कोई का कर रहे हो तो पक्का कर लीजे कि आप इसे बेस्ट पॉस्बल तरीके से कर रहे हैं ये इतना आसान है पर क्या हम कर पाते हैं अपना सर्फ्रेस्ट प्रेस्ट कोशिश करने के लिए 100% एफट की जरहत होती है उससे नीचे कुछ भी होने का मतलब है कि हम वह सब नहीं कर रहे के डिफरेंस के बराबर होती है तो ट्राइ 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 टिल यू सकसीड जब आप पहली कोशिश के बाद ही हार मान लेते हैं तो इसका मतलब है कि आपने मान लिया है कि मैं आगे जितने भी कोशिश करूंगा वह फेल ही हो जाएंगी जबकि ऐसा नहीं है ये वैसा ही जिसे किसी व्यक्ति को जॉब इंटर्वी में रिजेक्ट कर दिया गया तो उसे यहीं ऐसा लगने लगा है कि अब मैं कभी भी जॉब इंटर्वी में पास नहीं होंगा वो ट्राइ नहीं करा जॉब इंटर्वी में जाने की अपना बेस्ट एफ़र्ट करने के लिए केवल एक ही नहीं बलकि बहुत सारे अटेंप्स की जरत है rejection या hard जीत के process का एक बड़ा हिस्सा है इसलिए कोशिश करते रहे और जब तक कोशिश करिये जब तक अब successful नहीं हो जाए क्योंकि गनी-काली रात के बाद ही तो सवेरा होता है काहनी तब तक end नहीं होती जब तक happy ending नहीं हो 3. Learn from your mistakes जब चीज़े काम नहीं करती तो सोचो कि मैंने क्या गलती की और सीखो और अपने अगले ब्रयास में कोशिश करो ने स्थीक करने की ये cycles चलाना सीखने जैसा है अब कई बार गिरते हो लेकिन हर बार 4. Ask for advice कई बार दूसरे वो चीज़े नोटिस कर पाते हैं जो आप नहीं देखते हैं वे आपको ऐसी insight दे सकते हैं जिनके बारे में आपने पहले कभी सोचा ही नहीं था और ऐसी details चो आप नॉमली मिस कर देते हैं शायद ये आपके और आपके approach के बारे में कुछ नोटिस करें जो आपने नहीं किया इससे आपकी improvement हो जाएगी कई बार इसे तब तक नहीं देख पाते हैं जब तक कोई आपको नहीं बताए यदि आपके पास किसी ने ऐसे व्यक्ति है जो आपकी केरने वाले काम में already successful हो गया है तो उसकी राय जरूर लें आपको successful होने में बहुत help हो जाएगी 5. Be optimistic मैं हमेशा positive रहने की सला देती हूँ pessimism है इतनी harmful negative thoughts खली negative results देते हैं optimistic बने रहे हैं हमेशा positive रहे हैं आप ऐसे काम करेंगे जो आप imagine भी नहीं कर सकते हैं अंजाने में ही आप successful हो जाएंगे 6. If you fail, do it in a dignified way बहले ही आप पूरी कोशिश करते हैं फिर भी कभी-कभी आप fail हो जाते हैं हार का दुख भी होता है याद रखने वाली important बात ये है कि हार को सम्मान जनक तरीके से ले हार को अपने उपर हावी ना होने दे क्योंकि ये भी chances है कि आप हारे तो अप उसमें आपकी गलती नहीं थी कुछ ऐसे factors थे जो आपके control में नहीं थे Of course upset होने की इच्छा तो होगी लेकिन हमेशे याद रखें कि best अभी आना बाकी है 7. Confidence your asset Confident होना हमारी personal पुझी है इसमें कोई फरक नहीं पड़ता कि आप क्या करते हो जितना हो सके अब उसमें confidence दिखाने की कोशिश करो तब भी जब आप डरे वे हो या गबराए वे हो दूसरों को आप अगर विश्वास दिलाना चाहते हो तो आपको खुद पर विश्वास होना बहुत जरूरी है यदि आप खुद पर विश्वास नहीं कर पारे तो भी ऐसा दिखाओ कि आप बहुत confident हो मैंने एक वीडियो पोस्ट किया है जिसमें मैंने दिखाया है कि आप confident नहीं होते भी आत्मविश्वास कैसे फिल करें मैं card share करती हूँ जरूर देखेगा हम हर किसी को doubts आना तो बहुत normal बात है लेकिन इसे अपने performance में interfere न करने दे एक बार जब आप doubt के घेरे में पढ़ जाते हो ना notifications off करना किसी शांत जगा जाकर बैठ कर वहां अपना काम करना या website blockers यूज करने जैसा है distractions से बचें और अपने goals पर focus करें ये किताब पढ़ने जैसा है अगर आप कोई किताब पढ़ रहे हो और अब बार बार उठते हो तो कि कहानी तो कभी पूरी नहीं होगी 9. Stay healthy आपकी physical और mental well-being आपका best देने की शंता में significant role play करते हैं अच्छी नीन ले, अच्छा खाना खाए, regularly exercise करें और stress management techniques जैसे yoga, meditation का practice करें 10. Be adaptable Changes के लिए खुले रहें और नई situations, नई problems और नई challenges के हिसाब से अपने बदलाव काम करने में changes लाएं Flexibility आपको unexpected obstacles से निकलने में help कर सकती है हमेशा अपने skills और abilities को सुधारने की कोशिश करते रहें Excellence की coach लगातार करते रहें 11. Stay committed लगातार अपना best देने के लिए commitment बहुत ज़रूरी है अपने goals के लिए strongly dedicated रहें और उन्हें हासिल करने के लिए अपने reasons को अपने को याद दिलाते रहें कोशिश करते रहें 12. Keep learning नई चीजी सीखने के लिए हमेशा तयार है Knowledge एक treasure की तरह है जो अलग-लग situations में आपकी मदद कर सकता है अपने चुनेवे field में अपनी knowledge, अपने skills को continuously बढ़ाते रहें सही knowledge और जानकारी होगी तो आपको अपना best देने में बहुत आसानी होगी 13. Compete fearlessly जिब अपना best देते हैं तो आप इस बात की चिंता नहीं करते कि दूसरे क्या कर रहे हैं आप अपने काम पर इतना focus हो जाते हैं कि आपको दूसरों की बिलकुल चिंता नहीं रहती गोल एक fearless spirit के साथ competition करने जैसा है जिसका मतलब है विश्वास करें और किसी भी हालत या situation से डरे नहीं कई बर क्या होता है कोई game से पहले या meeting से पहले जो team mates या players है सामने वाली team अच्छी है ये डर से ही mentally हार जाते है हमें ये नहीं करना है हमें निडर होके काम करना है अपना focus पूरा अपने काम पे लगाना है तो अपना best हम दे पाएंगे अपना best देने का मतलब ये नहीं है कि आप जो भी करें वो perfect हो बल्कि इसका मतलब ये है कि आप पूरी कोशिश करते हैं और अपने काम में सुधार लाते हैं अपने goals तक पहुंचने के लिए लगातार attempt करते रहते हैं अपना best देने की journey थोड़ी professional है और performance desired level तक पानने के लिए आपको थोड़ा time लगेगा थोड़ी patience लगेगी आप जो भी करें आप उसमें पूरी सफलता मिले मैं आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत helpful हुआ होगा यदि हाँ तो जल्दी से thumbs up बटन दबा दीजे और मेरे ऐसे और वीडियो के लिए मुझे subscribe कीजे बेल आइकोन मत बुलेगा notifications के लिए आज के लिए इतना ही आपका दिन बहुत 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 शुभो Goodbye, God Bless